हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? Hope you all are fine. Chapter one, स्वर एवं उनकी मात्राएँ, अ की मात्रा और अमात्रिक शब्द। ओके, तो लास्ट सेशन में हमने दो वर्णों वाले शब्द शब्दों को देखा था। आज हम तीन वर्णों वाले शब्द देखेंगे और समझेंगे। Myself Dipal sir, your Hindi teacher. आपकी उद्भव टेक्स्ट बुक पे पेज नंबर 19 पे दिया गया है। अगर चाहो तो उद्भव टेक्स्ट बुक ओपन करके बैठ सकते हो। Let's start. यहाँ कितने वर्णों का उपयोग किया गया है? तीन वर्ण। पहला वर्ण है म, दूसरा वर्ण है ह और तीसरा वर्ण है ल। तो शब्द बना महल। ये पिक्चर किसका दिया गया है? महल का। ओके, तो अभी आपको पिक्चर भी समझना आना चाहिए और पिक्चर को देख के फिर ये शब्द लिखना भी आना चाहिए। यहाँ शब्द कौन सा बना? महल। ओके, ये कौन सा चित्र है? कमल। पहला वर्ण है क, दूसरा वर्ण है म और तीसरा वर्ण हुआ ल। तो शब्द बना कमल। कमल means lotus, our national flower, है ना। यहाँ पहला वर्ण है ब, दूसरा वर्ण है त और तीसरा वर्ण है ख। तो शब्द बना बतख। बतख देखा है ना आप सबने, पानी में होता है, पानी में तैरता है वो वाला बतख। पहला वर्ण है म, दूसरा वर्ण है ट और तीसरा वर्ण है र। शब्द बना मटर। आलू मटर की सब्जी, मटर की सब्जी अच्छी लगती है ना खाने में। पाव भाजी बनाते हैं वो वाले मटर, ग्रीन ग्रीन होते हैं, पीस बोलते हैं उसको, वो वाले मटर। पहला वर्ण है ब, दूसरा वर्ण है व और तीसरा वर्ण है न। शब्द बना भवन। भवन मीन्स बड़ा वाला हाउस है ना, बिल उसको भवन बोलते हैं। पहला वर्ण है स, दूसरा वर्ण है ड और तीसरा वर्ण है क। शब्द बना सड़क। यहाँ देखो ड के नीचे डॉट है, है ना। तो शब्द जब भी आप याद रखो तो प्रॉपर याद रखना, सड़क में ड के नीचे बिंदी ऐसे डॉट लगाना होगा आपको। समझ में आ रहा है? सड़क मीन्स रास्ता, रोड, है ना।
अभी आगे के शब्द देखते हैं। तीन वर्णों वाले शब्द। अगर, अगर मगर, है ना। अगर मैं ऐसा करूँ, ऐसा बोलूँ तो तुझे ऐसा करना पड़ेगा, ऐसा कभी मम्मी बोलती है ना, वो वाला अगर। मगर, मैंने ऐसा किया मगर तूने ऐसा नहीं किया, ऐसे कभी हम यूज़ करते हैं ना, वो वाला मगर। फिर नगर, नगर मतलब सिटी, जिस सिटी में हम रहते हैं, शहर। कमल तो लोटस फ्लावर ने। गरम, गरम गरम चाय पीनी चाहिए, वो वाले गरम। नरम सॉफ्ट, नरम का मतलब हुआ सॉफ्ट। गगन आकाश स्काई। मदन भजन, भजन मतलब सॉन्ग, भगवान को जो हम सॉन्ग गाते हैं उसको क्या बोलते हैं, भजन। चमन, नमन, नमन मतलब हम ऐसे झुक के भगवान को हाथ जोड़ के प्रे करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, नमन। और चरण, पैर जो होते हैं, पैर छूते हैं तो भगवान के चरण छूने चाहिए, ऐसा बोलते हैं ना, वो वाले चरण। बटन तो हम लगाते हैं ना बटन, शर्ट में बटन लगाना चाहिए, है ना, बटन लगाते हैं शर्ट में, वो वाले बटन। टहल मतलब नॉर्मली हम घूमने निकलते हैं ना, चलने के लिए, वॉकिंग के लिए, उसको क्या कहते हैं, टहल। नमक मतलब सॉल्ट, खारा होता है वो वाला। चमक, चाँद सितारे चमक रहे हैं, है ना, वो वाला चमक। चलो अभी वापस रिपीट करते हैं। पहला व्यंजन हुआ व्यंजन या वर्ण, पहला वर्ण हुआ अ, दूसरा वर्ण ग, तीसरा वर्ण र, शब्द बना अगर। फिर पहला वर्ण हुआ क, दूसरा वर्ण म, तीसरा वर्ण ल, शब्द बना कमल। पहला वर्ण ग, दूसरा वर्ण ग और तीसरा वर्ण न, शब्द बना गगन। पहला वर्ण च, दूसरा वर्ण म, तीसरा वर्ण न, शब्द बना चमन। रिपीट करती हूँ, अगर, कमल, गगन और चमन। फिर दूसरी लाइन पे आइए, मगर।
पहला वर्ण म, दूसरा वर्ण ग और तीसरा वर्ण र, शब्द बना मगर। पहला वर्ण गरम, दूसरा वर्ण र, तीसरा वर्ण म, शब्द बना गरम। पहला वर्ण म, दूसरा वर्ण द, तीसरा वर्ण न, शब्द बना मदन। पहला वर्ण न, दूसरा वर्ण म, तीसरा वर्ण न, शब्द बना नमन। तो ये लाइन वापस रीड कर ले एक बार। मगर, गरम, मदन, नमन। पहला वर्ण न, दूसरा वर्ण ग, तीसरा वर्ण र, शब्द बना नगर। पहला वर्ण न, दूसरा वर्ण र, तीसरा वर्ण कौन सा है? म, शब्द बना नरम। पहला वर्ण भ, दूसरा वर्ण ज, तीसरा वर्ण न, शब्द बना भजन। पहला वर्ण च, दूसरा वर्ण र और तीसरा वर्ण ण, शब्द बना चरण। पहला वर्ण ब, दूसरा वर्ण ट, तीसरा वर्ण न, शब्द बना बटन। पहला वर्ण ट, दूसरा वर्ण ह, तीसरा वर्ण ल, शब्द बना टहल। पहला वर्ण न, दूसरा वर्ण म, तीसरा वर्ण क, तो शब्द बनेगा नमक। पहला वर्ण है च, दूसरा वर्ण है म और तीसरा वर्ण है क, तो शब्द बना चमक। मैं सारे शब्द को वापस रिपीट कर रही हूँ। अगर, कमल, गगन, चमन, मगर, गरम, मदन, नमन, नगर, नरम, भजन, चरण, बटन, टहल, नमक और चमक। ओके, आपको भी ये शब्द ऐसे ही रीड करने हैं, ऐसे रीड करना आपको आना चाहिए। ओके, कर पाओगे ना? आशा करती हूँ कि ये तीन वर्ण वाले शब्दों आपको समझ में आए होंगे। Thank you.